बायोलॉजिकल कंट्रोल यानी नियंत्रण के लिए ऐसे जैविक तत्वों का प्रयोग जो हमारे पौधों की सुरक्षा के लिए सहायक हो। इसका आधार होता है कोई जैव, जैसे कि गोबर की खाद में ऐसे मित्र जीवाणु होते हैं जो हमारे पौधों के लिए सहायक होते हैं। ऐसे जीवाणुओं को हम दो भागों में बांट सकते हैं, एक होते हैं मित्र और एक होते हैं शत्रु। शत्रु कीटाणु वह होते हैं जो हमारे पौधों को नुकसान पहुंचाते हैं और इनसे इनमें बीमारियां आती हैं। मित्र वो होते हैं जो इनको कंट्रोल करते हैं, यानी शत्रु जीवाणुओं से हमारे पौधों की रक्षा करते हैं। अगर हम देखें तो इन होने वाली बीमारियों को हम दो भागों में विभाजित कर सकते हैं। पहली है जो फंगल यानी फंगस के कारण होती है और दूसरी बैक्टीरियल यानी जीवाणुओं के कारण होती है, और एक तीसरी होती है पैरासाइट्स यानी वे जीवाणु जो जिन्हें हम देख भी सकते हैं और नहीं भी देख सकते हैं, परंतु वो पौधों पर आकर उनमें बीमारियां पैदा करते हैं। ऐसे मित्र जीवाणु जो फंगल हों या बैक्टीरियल हों और हमारे पौधों में लगने वाली बीमारियों से पौधों की रक्षा करते हैं, ऐसे कुछ तत्वों का किसान भाई प्रयोग करते रहते हैं। मुझे बहुत से ऐसे फोन आते रहते हैं कि क्या हम इनको एक साथ प्रयोग कर सकते हैं और इनका कब प्रयोग उचित है और इनको मल्टीप्लाई किस प्रकार किया जाता है। किसान साथियों, आप सबका हार्दिक स्वागत है अमेजिंग किसान के यूट्यूब चैनल में। मैं हूं डॉक्टर अनिल कुमार त्यागी और मैं आज आपको बताऊंगा इन सात जैविक तत्वों को सही प्रकार से किस प्रकार प्रयोग करना चाहिए और इन्हें मल्टीप्लाई करने के लिए या जब हम इनको अप्लाई करते हैं तो इन्हें किस प्रकार हमें करना चाहिए जिससे कि हमें अधिक से अधिक फायदा हो। बने रहिए मेरे साथ और इस वीडियो को पूरा जरूर देखें। किसान साथियों, जो हमारे सात Biocontrol agents हैं जिन पर आज हम चर्चा कर रहे हैं वे हैं trichoderma, beauveria bassiana, pseudomonas fluorescens, Metarhizium anisopliae, Bacillus subtilis, Paecilomyces lilacinus और Verticillium lecanii. अब इन सात को हम किस प्रकार प्रयोग कर सकते हैं, अर्थात किन को हम जमीन में प्रयोग कर सकते हैं, किन का प्रयोग हम स्प्रे में कर सकते हैं और कौन से बैक्टीरियल हैं और कौन से फंगल हैं और किन को हम एक साथ मल्टीप्लाई कर सकते हैं, ये सब चीज़ें आपके लिए जानना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि इसके बारे में किसान मुझसे बहुत सवाल करते हैं। अब आइए बात करते हैं।
किसान साथियों, जब मैंने इन के बारे में ये देखा कि क्या प्रयोग कर सकते हैं, ये सब पढ़ने और जानने के बाद जब मैं निश्चिंत हो गया कि हाँ ये चीज़ सही है, तो मैंने इसको एक टेबल में समराइज किया, यानी इसका संकलन एक टेबल में संजोया। उस टेबल में मैंने पांच कॉलम बनाए और प्रत्येक biological agents के सामने ये लिखा कि क्या ये इसका एप्लीकेशन सोयल में हो सकता है या ना ज़मीन में कर सकते हैं, क्या हम इसका स्प्रे कर सकते हैं, ये किस श्रेणी का है, फंगल या बैक्टीरियल है, और क्या हम इसको मल्टीप्लाई कर सकते हैं, और मल्टीप्लाई कर सकते हैं तो किस प्रकार कर सकते हैं। अब मैं आपको इस टेबल के द्वारा ये समझाता हूं, जिससे आप इसके बारे में बहुत जानकारी पाएंगे और इसका सही तरह से प्रयोग कर सकेंगे। किसान साथियों, जो पहला कॉलम है वो है soil application. अब आप देखिए trichoderma के सामने मैंने सोयल कॉलम में यस लिखा है। इसका मतलब ये हुआ कि आप trichoderma को जमीन में दे सकते हैं। इसके सामने जो Fouler application है, यानी अगला कॉलम है, उसमें मैंने नो लिखा है। इसका अर्थ है कि trichoderma को आपको स्प्रे नहीं करना है। इसका अगर आप स्प्रे करेंगे तो इसके जीवाणु उतने इफेक्टिव नहीं होंगे, ये बताने की कोशिश की है। इससे अगले कॉलम में मैंने लिखा है कि ये फंगल है और ये फंगल की श्रेणी में आता है, और उसके बाद लिखा है कि मल्टीप्लाई, तो आप मल्टीप्लाई कर सकते हैं। मल्टीप्लाई की बात मैं अब थोड़ा बाद में करूंगा। अब आप सभी एजेंट्स के सामने ये देखिए कि मैंने किसके सामने यस लिखा है और किसके सामने नो लिखा है। जैसा आप देखेंगे कि जो trichoderma है उसका Fouler application नहीं होता, चूंकि वहां पर नो लिखा हुआ है। इसी प्रकार आप देखेंगे कि Paecilomyces lilacinus, इसका केवल soil application हो सकता है और इसका हमें प्रयोग स्प्रे में करने का कोई फायदा नहीं होगा, इसलिए उसके सामने नो लिखा है। पहले कॉलम में जो सबसे नीचे तत्व है वो है वर्टिसिलियम, उसके सामने मैंने जो कॉलम है सोयल वाला उसमें नो लिखा है। इसका अर्थ ये हुआ कि इसको आप जमीन में नहीं दे सकते। जो मेरा चौथा कॉलम है उससे यह पता चलता है कि ये किस श्रेणी के हैं, यानी कि ये फंगल है या बैक्टीरियल है। अगर आप देखोगे तो इनमें से pseudomonads fluorescence और बेसिलिसस सबटिलिस जो है ये बैक्टीरियल श्रेणी के हैं। जो अंतिम कॉलम है उसमें मैंने लिखा है मल्टीप्लाई। अगर आप देखोगे तो दो एजेंट्स के सामने मैंने नो लिखा हुआ है। पहला एजेंट है pseudomonads fluorescence और दूसरा है बेसिलस सबटिलिस। यानी कि इनके मल्टीप्लाई के सामने नो लिखा हुआ है, इसका अर्थ क्या है? किसान साथियों, जब भी हम मल्टीप्लाई करते हैं तो कभी भी आपको फंगल और बैक्टीरियल इन दोनों को इकट्ठा नहीं करना है। यानी इन सात में से आप पांच को इकट्ठा मल्टीप्लाई कर सकते हो और जो ये दो बैक्टीरियल हैं pseudomonads fluorescence और बेसिलस सबटिलिस, इनको आप अलग से मल्टीप्लाई कर सकते हैं। ये तो हुई मल्टीप्लाई करने की बात। अब मैं ये बताता हूं कि मल्टीप्लाई करने के लिए आपको सबसे अच्छा माध्यम क्या होता है। किसान साथियों, सबसे अच्छा माध्यम जो है वो है फार्म यार्ड मैन्योर, यानी आपका कंपोस्ट, अर्थात गोबर की सड़ी हुई खाद। अगर आपको मल्टीप्लाई करना है और आप एक से अधिक फंगल एजेंट ले रहे हैं तो उन सबको मिलाकर आप गोबर की खाद में मिला दीजिए और उसको मल्टीप्लाई करिए। एक तो ये है तरीका। और अगर आप उसके साथ बैक्टीरियल एजेंट भी देना चाहते हैं तो उनको अलग से मल्टीप्लाई करिए। कभी भी बैक्टीरिया को फंगल के साथ में मल्टीप्लाई ना करें, क्योंकि जब बैक्टीरिया ग्रो होता है उसको ये पता नहीं होता कि ये मित्र फंगस है या ये शत्रु फंगस है, और उससे उसको हानि हो सकती है। अभी तक मैं समझता हूं कि जो मैंने समझाने की कोशिश की है इस टेबल के द्वारा, वो आप समझ गए होंगे। अब हम आगे बढ़ते हैं और ये देखते हैं कि इनको मल्टीप्लाई किस प्रकार करना है। किसान साथियों, जो हमारे ये एजेंट्स हैं ये दो फॉर्म में आते हैं, यानी ये दो तरह से मिलते हैं। एक मिलते हैं हमें पाउडर की फॉर्म में, जिसमें के टेलकम पाउडर होता है और उसके अंदर ये जितने भी जीवाणु हैं वे रखे जाते हैं। दूसरा होता है हमारा लिक्विड, लिक्विड में भी अवेलेबल होते हैं। ऐसा कहा जाता है कि जो लोग इनका जमीन में प्रयोग करते हैं और वो अपने ड्रिप के माध्यम से देते हैं, तो जो लिक्विड है या जो तरल अवस्था में मिलते हैं वो उसको प्रीफर करते हैं। दूसरे में लोग जिनको स्प्रे करना होता है, जिनके सामने मैंने Fouler application के सामने ये यस लिखा हुआ है, उनको वो लिक्विड प्रीफर करते हैं और उनको लिक्विड को पानी में मिलाकर आप उनका स्प्रे अपने पौधों पर करते हैं। ये तो हुई एक बात। अब मैं आपको एक तरीका और बताऊंगा कि आपको अगर पाउडर से आपको ड्रिप में चलाना है तो आप उसे किस प्रकार चलाएंगे। मान लीजिए कि आपको एक किलो trichoderma अप्लाई करना है, तो आप एक किलो trichoderma को कम से कम 20 लीटर पानी में घोल लीजिए और उसे अच्छी तरह से चला दीजिए। अब इसको 20 मिनट के लिए छोड़ दीजिए।
20 मिनट बाद आप देखेंगे कि जो पाउडर है वो नीचे तलहटी में बैठ जाएगा और जो पानी है उसको आप धीरे से अलग कर लें, उसको आप वेंचुरी के माध्यम से अपने ड्रिप में चला दें। जो पाउडर बचा हुआ है उसमें फिर 20 लीटर पानी मिला दें और फिर उसको 20 मिनट के लिए छोड़ दें और फिर उस पानी को आप ड्रिप में दे दें। इस प्रकार अगर आप तीन बार करेंगे तो जितनी भी मात्रा जीवाणुओं की है अधिकतम वो आपके पानी में आ जाएगी और पानी आप ड्रिप से दे सकेंगे। किसान साथियों, एक बात और मैं बताना चाहूँगा जो मुझे इस विश्लेषण में पता चला और इसका मुझे कहीं भी कोई प्रमाण नहीं मिला कि ये सही है या गलत है। फिर भी मैं आपको बताना चाहूँगा कि जो लोग इन एजेंट्स को, जैसे trichoderma है, सुडोमोनास है, इसको ड्रम में घोलकर और गुड़ डालकर मल्टीप्लाई करते हैं, वो तरीका सही नहीं है, क्योंकि इसका कहीं भी कोई प्रमाण नहीं है कि ये मल्टीप्लाई हो जाते हैं। इसको आप सीधा पानी में घोलिए जैसा मैंने बताया है, और अगर आपने तरल लिया है तो सीधा पानी में घोल लीजिए, उसमें आपको बार-बार छानने की जरूरत नहीं पड़ेगी और इसको अप्लाई करिए। ऐसा क्यों है? ऐसा इसलिए है कि जो गुड़ है और जो पानी है कभी-कभी वो भी कंटामिनेशन होता है, उसमें भी ऐसे पदार्थ मिल जाते हैं जो आपके जीवाणुओं को नष्ट कर देंगे। ये हुई दूसरी बात। किसान साथियों, एक बात मैं और बताना चाहूँगा कि जब भी आप जैविक का प्रयोग करते हैं, अगर इन एजेंट्स का प्रयोग कर रहे हैं या जीवामृत का प्रयोग कर रहे हैं या वेस्ट डिकम्पोजर का प्रयोग कर रहे हैं, तो अपने खेत में और पौधों में गोबर की खाद सड़ी हुई प्रचुर मात्रा में प्रयोग करें। क्योंकि गोबर की खाद में कार्बन होता है और कार्बन नाइट्रोजन का एक महत्वपूर्ण सोर्स होता है और वो इन जीवाणुओं को मल्टीप्लाई होने में यानी अपनी संख्या बढ़ाने में बहुत सहायक होता है। अगर आप गोबर की खाद नहीं प्रयोग कर रहे हैं और केवल केमिकल कर रहे हैं और बाद में आप ये एजेंट्स का प्रयोग करते हैं तो इससे आपको बहुत फायदा नहीं मिलने वाला है। किसान साथियों, बहुत सरल तरीके से और एक टेबल के जरिए मैंने आपको ये बताने की कोशिश करी है कि इन एजेंट्स का प्रयोग कहाँ होता है और किस प्रकार होता है। मुझे उम्मीद है कि ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। इसी के साथ मैं विदा लेता हूं। धन्यवाद, नमस्कार, जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।